नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी नियूज में आपका स्वागत है आज है 13 अगस्त दिन लविवार खबरों के ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर 14 से सभी जिलों में शुरू होगा महिला ससक्तिकरन हग बिहार में अब 18 साल की उम्र में बन सकेंगे कलर गरज के साथ तुफान और आकाश ये बिजली के दौरान ऐसे कड़े खुद का बचाओ बिहार बोर्ड इंटर में स्पोर्ट ताखिले की तिधी बढ़ी टमाडर के बढ़ते दाम को लेकर किंद्र सरकार ने लिया बड़ा फैसला अब चले बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों के ओर वस्तार से गुजरात रोडवेज में ड्राइवर के 4000 से जादा पदों पर भरती नौकडी की तलाश में बैठे हुमेद्वारों के लिए बढ़िया खबर है गुजरात रोडवेज विभाग ने एक भरती नोटिफिकेशन जाड़ी किया है जिसके अनुसा राजी में ड्राइवर के बंपर पद पर भरतियां की जाएंगे अभियान के आविदन करनी की प्रक्रिया शुरू हो गई है ऐसे में उमिद्वार भरती अभियान के लिए 6 सितंबर तक निगम की आधिकारिक वेबसाइट gsrtc.in पर जाकर आविदन कर सकते हैं इसके लिए अगर सैचनिक योगिता की बात करें तो आविदन करने के लिए उमिद्वारों को किसी मानेता प्राप्त बोर्ट से बारवी की परिक्षा पास होना अनिवारे है वहीं उनकी उम्र 25 साल से लेकर 34 साल के मध्य होनी चाहिए हलाके आविदन करने वाले आड़क्षित श्रेनी के उमिद्वारों को अधिक्तम उम्र सीमा में छूट प्रदान की जाएगी बता देगस भरती के तहट कुल 4,022 अफ्रिक्तियों को भड़ा जाएगा मुख्य मंत्री अनुसुचित जाती एवं अनुसुचित जनजाती मेधा वृती योजना के तहट मिलती है इतनी राशी अनुसुचित जाती एवं अनुसुचित जनजाती कल्यान विभाग के दोरा मुखे मंतरी अनुसुचित जाती एवम अनुसुचित जनजाती मेधा वृती योजना के तहले सरकार के उड़ से दस्वी में प्रथम स्रेणी से उतरण होने वाले चातर चातराओं को प्रोत्साहन राशी के रूप में 10 हजार रुपय दिय जाते हैं तो वहीं 22 श्रेनी से पास होने बाले 46 शात्राओं को 8000 रुपए प्रोटसाहन राशी के रूप में बिहार सरकार के ओर से दिये जाते हैं इस योजना स्टुरी फिस्तर जानकारी के लिए वेबसाइट sttpskolumn.medhasoft.bih.nic.in पर विजट कर सकते हैं विहारी पहचान में आज हम बात करेंगे गोपाल सिंग नेपाली के बारे में गोपाल सिंग नेपाली हिंदी साहिते के एक भारतिय कवी और बॉलिवूड के गीतकार थे वे चाया वालुत्तर काल के एक कवी थे और उन्होंने उमंग सहित हिंदी कवीताओं के कई संग्रा लिखें उनकी महतपुन रचनाओं में उमंग रागनी पंची निलिमा हिमाले ने पुकाड़ा आधी प्रसद कावे संग्रहों के नाम उलेखनिये हैं उन्होंने कलतना नाम से नेपाली कवीता का संग्रा भी लिखा वह एक पत्रकार भी थे और उन्होंने कम से कम चार हिंदी पत्रिकाओं का संपादन किया जिनके नाम थे रतलाम, टाइम्स, चुत्रपट, सुधा और योगी वे अपनी समकाली महादेवी वर्मा सुमित्रा नंदन पंच, सुरेकांथ, त्रिपाठी, रामधारी से दिनकर आदी के साथ बहुत सम्माने थे उनके काडियों को भारत के विविन विश्र विद्यालियों के पाठिक्रम में शामिल किया गया है सबासट के भारत चीन यूद के दोरान उन्होंने कई देश भक्ति गीत और कवितायन लिखी जिन में सावन भी शामिल है पिहार में बंद और दोई इकाईयों की जमीन बियाडा लेगी वापस आठ अगस 2023 से बियाडा की ओर से बिहार के उन और दोईक छेतरों के लिए नई एकजट पॉलिसी 2023 प्रभावी कर दी गई है जो पिछले काफी समय से बंद और और कारेरत इकाई है बतादिक स्नीती के तहट अब इन बंद यूनिट के उद्यमी बियाडा की तरफ से आवंटित भूकन अत्वा उसका कुछ अंस वापस कर सकते है मालम हो किसकी मदद से बंद पड़ी इकाईयों की भूमी पर दुबाड़ा और दोईक उत्पादन शुरू करना है इसे में इस पॉलिसी के तहट आविदन करनी की अंतिम तारिक 31 ओक्टूबर 2023 तक नरधारित की गई है आपके जानकारी के लिए बता दी कि पिछले दो सालों में वियाडा के द्वारा 800 बंद इकाईयों के आवंटन को रद कर दिये गया है वहीं इनमें से कुछ मामले कोट में है तो कुछ अपील में इसके लावा कुछ जमीन ऐसे भी है जिनने तीसरी पाटी को आवंटित कर दिया गया है बता दे कि इस पॉलिसी के तहट आने वाले आविदनों की समिक्षा बियाडा की एक समीती के द्वारा की जाएगी पटना हावरा वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रीन का यह है किराया बीते दिन पटना हावरा वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रीन का दूसरा ट्रायल पूरा किया गया वहीं अब इसका किराया भी अंतिम रूप से तैय कर लिया जाएगा हालाकि मीडिया में चल रही खबडों के नुसार पटना से हावडा के बीच चेयर कार का किराया 1460 रुपे के आसपास निर्धारित किया जा सकता है तो वहीं एक्जेक्यूटिव क्लास का किराया 2650 रुपे निर्धारित किया जा सकता है वहीं कैटरिंग सुल्क समेथ इस स्ट्रेन का किराया कितना होगा इसका निर्धारन एक से दो दिन में कर लिया जाएगा आपकी जानकारी के लिए बता दे कि स्ट्रेन की ओसत रपतार 80 किलोमीटर प्रती घंटे रहेगी महीं अगर हम स्ट्रेन के ठहराओ की बात करें तो बिहार में स्ट्रेन का ठहराओ चार स्टेशन पर तो वहीं पश्चम बंगाल में सर्फ एक स्टेशन पर होने वारा है इसके लावा अगर समय सारनी की बात करें तो इसको लेकर अब तक कोई फाइनल जानकारी सामने नहीं आ पाई है बिहार सरकार ने आसा कारी करताओं के वेतन मान में बढ़ोत्री का किया आसवाशन पिशले एक महीने से राजी भर के आसा कारी करताओं के दोरा अपनी 14 सूत्री मांगों को लेकर किये जा रहे धर्ना प्रदर्शन का बीते दन अंत हो गया है बता दे कि बिहार सरकार के स्वास्ते मंतराली के दोरा दी गई जानकारी के नुसार बिहार के उपमुख्य मंतरी सा स्वास्ते मंतरी तेश्वी आदब के दोरा आसा कारी करताओं के प्रतिनीदियों से बाचीत करते वे उन्हें आस्वासन दिया गया है कि आशा कारी सितंबर से बढ़ा कर 2500 रुपए कर दिया जाएगा इसके साथ ही केंदर से जुरी जो भी मांगे हैं उसको लेकर भी राजिस सरकार की ओर से केंदरी स्वास्तिमंतराले भारत सरकार से बाच्छीत की जाएगी और इन सब के लावा बिहार सरकार रेटार्मेंट बेनिफिट और रेटार्मेंट उम्र को 65 साल करने पर भी विचार करेगा बता दिगन फैसलों को अब कैबिनेट से पास कराना होगा उसके बाद इसका लाव आशाकारे करताओं को मिल सकेगा बिहार में अब 18 साल के उम्र में बन सकेंगे कलर्क नगर विकास इवं आबास विवाग के अपर मुखिस चाबला के हस्ताक्षर के बाद नगर निकायों में होने वाले भरती के लिए संसोधिक नियम को जारी कर दिया गया है जिसके तहट अब नियुन्तम 18 वर्स के आयू में भी निम्नवर्गे लिपिक की बहाली की जा सकेगी जबकि पहले या नियुन्तम आयू सीमा 21 वर्स थी और इसके साथ ही अनुकंप बहाली के लिए भरती आयों के अनुशनशा की भी जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि इस पर विभाग के दोरा खुद विचार किया जाएगा मालुमों के नगर विकास एवं आवास विभाग के दोरा संसुधित बिहार नगर पाली का लिपी के समवर्ग नियमावाली 2030 में प्रापधान किया गया है इसके रावा अब मूल कोटी के 85 प्रतीशत पद आयोग के अनुसंसा पर सीधी भरती और 15 प्रतीशत पद सुपातर कारयाले परिचारियों से वड़िता सहयोगिता के आधार पर भर जाने का रंडेल लिया गया है 14 से सभी जिलों में शिरू होगा महिला ससक्ती करण हब इसके राज और ग्री विवाग शामिल है इसके साथ उन्होंने यह भी बताया है कि बेटी बचाओ के तहट करिंडर तयार किया गया है उन्होंने निर्देश दिया कि सभी प्रकार के फॉर्म में पता के नाम के साथ माता का भी नाम लिखा जाएगा मिली जानकारी के नुसार इसके शुरुआत मिशन सक्ती योजना के सामर्थ एप योजना के तहट की गई है बतादे के हब का कारे जिला कारी करम पदादी कारी के अधीन मुख्यत जिला प्रिशन समनवयक एवं जेंडर विशिचग्य के जरिये होगा इस संडे बंद नहीं रहेगा डांकर अगर आप पोस्ट ओफिस जरा कोई काम करने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए है बता दे किस बार पोस्ट ओफिस संडे को यानि की आज बंद नहीं रहने वाला है दरसल हर घर तरंगा अभियान को लेकर डाग घरों में तरंगे की बिक्री की जा रही है ऐसी को लेकर डाग घर को संडे को भी खोला जाने वाला है किस संबन में अधिसूचना जारी कर दी गई है इस बारे में डाक अधिक चक राजी देव प्रिशाद की दोरा जानकारी देते वे बताया गया है कि रविवार को भी डाक घर खुले रहेंगे एसे में एक चुकवक्ती 14 अगस्त की स्थाम तक 25 रुपे में तिरंगा की खरिदारी कर सकते हैं मालुमों कि इस बार डाक विवाग की ओर से राजी के 9,48 डाक घरो से आम लोगों को तिरंगा पहुचानी की भी विवस्था की गई है ऐसे में एक मोबाइल नमबर से 5 की संख्या में राश्टर द्वज की बुकिंग कर सकते हैं बुकिंग की बाद 48 से 72 घंटों के अंदर आपको बिना किसी सुल्क के डिलेवरी की सुबधा मिल जाएगी बिहार परेटर में आज हम बात करेंगे समफ सरन के बारी में समफ सरन वह स्थान है जहां भगवान महावीर ने अपना पहला और अंतिम प्रवचन दिया था बाद में 48 घंटे तक चली जो दिवाली की राद को समाथ हुई राजा नंदी वर्धन को उस स्थान को चिनत करने के लिए एक स्थूप का अनर्मान किया गया जिसके खंडर अभी भी मौजूद है यहां 1956 में एक आधुनिक मंदर का नर्मान किया गया था यह मंदर जल मंदर से एक किलो मीटर आगे है मंदर परिसर में फोटोग्राफी वर्जित है समवसरन या समुसरन सभी के लिए शरन तर्थकर किद्वे उपदेश समवसरन सब्द दो सब्दों से बना है समाकार्थ समाने और अफसर का अर्थ अफसर होता है एक ऐसा स्थान जहां सभी को क्यान ख्राप्त करने का एक समान अफसर मिलता है बिहार बोर्ड इंटर में स्पोर्ट दाखिले की तिथी बढ़ी अगर आप भी बिहार बोर्ड इंटर में नमांकर लेना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है बता दी कि बिहार बोर्ड के द्वारा इंटर में स्पोर्ट दाखिले के लिए आवेदन की तिथी को बढ़ा तादिक स्पोर्ट नामांकन के लिए छात्र को बोर्ड के OFSS पोर्टल पर ओनलाइन आवीदन करना होगा और फिर आवीदन की कॉपी को स्कूल या कॉलिज में लेकर जाना होगा जहां पर स्पोर्ट दाखिला होगा मालमों के स्कूल और कॉलेज नमांकन के बाद OFSS पोर्टल पर रिक्तियों की सूची 22 अगस तक अपडेट कर देंगे गरज के साथ तुफान और आकाशिय बिजली के दौरान ऐसे करे खुद का बचाओ बिहार सरकार के आपड़ा प्रवंधन विभाग के दौरा पोस्ट शेयर कर यह जानकारी दी गई है कि गरज के साथ तुफान और आकाशिय बिजली के दौरान खुद का बचाओ कैसे किया जाना चाहिए बता दे किस जानकारी के अनुसार ऐसे सिती में अगर आक ग्रूप में है तो एक दूसरे से अलग हो जाए बिजली की चमक और गरगराहट की आवाज सुनने पर 30 मिनर तक घड़ के अंदर ही रही कंप्यूटर लैप्टॉप गेम सिस्टम वोसर, ड्रायर, फ्रिज, एसी और टीवी, आदी, इलेक्रोनिक उपकरनों को अनप्लक कर दे और दरवाजे खिर किया बडामदे, क्रंकीट के फर्स, फायर, प्लेस, स्टो, पाथटब या किसी अन्य विद्यू समवाहक से दूर रहें वहें सब के लावा किसी भी अपात कालीन सेवा के लिए आपदा प्रवंदन विवा के कंट्रोल रूम असित हल्प लाइन नंबर 0612-2942-04-0612-2942-05 और 7-7-29-1 पर संपर्क कर सकते हैं सुतंतरता दिवस पर राजधानी की गांधी मैदान में दिखेंगी ये बारा ज्हांकिया 15 अगस, उतंता दिवस के अफसर पर बिहार के राजधारी पटना के गांधी मैदान में बिहार के मुख्ये मंत्रे नितीश कुमार के दोरा जंडो तोरन किया जाता है इस तोरान गांधी मैदान में बिहार सरकार के अलग-अलग विवाग के ओर से कहीं जाक्या भी प्रस्तूत की जाती है जिसे देखने के लिए लोगों की काफी भीर जुरती है बतादे गजबार गांधी मैदान में कुल बारा जाक्या दिखाई जाने वाली है जिनमें परेटिन नदर्शाली की ओर से अव मानन जील से था वाटर स्पोर्स की प्रदर्शनी दिखाई जाएंगी और मनुरंजन का समागम परवरन वन एवं जलबायू पडिवर्तन विभाग के दोरा बागों का स्वनलक्षन सूचन एवं जन संपर्क विभाग के दोरा राजकी मलमास मेला सांस्कृतिक काड़े निदिशाले कला संस्कृती एवं युव विभाग के दोरा बिहार के सैलचित्र एवं सैलाश्रे और पसू पारन सूचना एवं प्रसार कारयाले पसू एवं मतस्य संसादम विभाग के दोरा वन हल्थ वन वर्ल जांकी दिखाए जाएंगी मालम हो के सभी जांकिया 15 फूर से अधिक नहीं रहेगी 16-31 अगस तक हर्ताल पे रहेंगी मुख्या मुख्या संग के अध्यक्ष मिथलेश कुमार के दोरा दी गई जानकारी के नुसर 16-31 अगस तक बिहार प्रदेश मुख्या संग अपनी मांगो को लेकर हर्ताल पर रहने वाले हैं बता दी के निरने संग के दोरा बैठक के बाद लिया गया है जोरान मुख्या के दोरा अपने कारियों का भहिशकार किया जाएगा इस बारे में अध्यक्ष मिथलेश कुमार के दोरा कहा गया कि किंद्र और राज्य सरकार पंचायतों को समिधान दोरा मिले अधिकारों पर कुठार घात करने का काम कर रही है उन्होंने कहा कि पंचायतों को ना तस्मिधा प्रदत अधिकारों के अनुसार काम करने दिया जा रहा और ना ही पंचायत के जनप्रतिनीदियों की सुरक्षा की गारेंटी दी जा रही बिहार सरकार जनप्रतिनीदियों को हतियार का लाइसेंस भी नहीं दे रही है बता दे कि संक्योर से सरकार के सामने यह मांग रखी गई है कि अपरादी घटनाओं से मिर्तर चन प्रतिनीदियों के आश्रितों को 50 लाग की अनुगरा राशी दी जाने चाहिए एक क्लिक से जाने किस जाती के लोग है अधिक या कम इसके साथ इस software से यह अभी जानकारी पता की जा सकती है कि राची के बाहर जाने वालों में से किस जाती के लोगों की इस तंख्या सबसे अधिक है बतादी कि बिहार में किये गए जाती है गन्ना के आकड़ों को फिलहाल सर्वर में अप्लोड किये जाने का काम किया जारा है आला कि अब तक यह तारीक तैय नहीं की गई है कि इन आकड़ों के विश्टलेशन का काम कब से आरम होगा मालमों कि जाती आदारित गन्नास चुर्णी रिपोर्ट पूरे राचय के लिए समय के तुरूप से बनेगी और साथ हे जलों के लिए भी अलग से रिपोर्ट बनेगी टमाटर के बरते दाम को लेकर किंदर सरकार ने लिया बड़ा फैसला पिछले कई दिनों से टमाटर के बरते दाम से आम लोगों को काफी परिशानी का सामना करना पर रहा है कई लोगों ने तो टमाटर का अस्तमाल करना तक छोड़ दिया है जिससे कि उनका जायकाब बिगड़ गया है हालाकि अब किंदर सरकार के ओर से टमाटर के बरते दाम को देखते वे एक बड़ा फैसला लिया गया है बतादे किंदरे वितमंत्री निर्मला सीता रमन के दोरा जानकारी देते वे बताया गया कि अब भारत नेपाल से टमाटर का आयात करेगा और इसकी पहली खेप बहुत जल्दी सब्जीयों की कीमत में सुधार देखने को मिल सकती है। मालमों कि वर्तमान में कई अस्थानों पर टमाटर करीब 140 रुपए प्रतिकी लोग बिक रही है। बिहार के कुछ जिलों में बारिश के आसार। बिहार में पिछले कुछ दिनों से हो रही बारिश से लोगों को काफी राहत मिली है। खास तोर पर किसानों को सबसे ज़्यादा खुशी हुई है। ऐसे में अगर हम आज के मौसम की बात करें तो आईमडी बिहार के दोरा मौसम को लेकर जारी किये गए। पुर्वानुमान के अनुसार राजी के कुछ जिलों में जिनमें सीतामरी, मदोबनी, सुपॉल, अर्या, पुर्णिया, कटिहार और कसंगंज जिलों के एक या दो अस्थानों में भारी बारिश की संभावना है। इंजिलों को लेकर आयमडी बिहार के दोरा यलो अलर्ट जारी किया गया है। यह खबर आपके लिए मददगार साबत हो सकता है। सुतंतरता दिवस पर पियम मोदी से मिलेंगे सिवान के मनुच। अरुआ चमवर में बेकार परे करीब 65 बिग लीच पर जमीन लेकर 25 तालाब खुदवाई और मतश्य पारन का काम शुरू कर दिया। इस काम में उन्होंने अपने साथ कुछ बेरोजगार युवक को जोड़ा और फिर कई प्रकार की मचलियों को पालने का काम शुरू किया। और आज वे कहीं लोगों को रोजगार देने का काम कर रहे हैं अपने इसी मिसाल को लेकर वे इस कारेकर में शामिल होने वाले हैं। अबिहर के छपड़ा के माजी चेक पोस्ट का है जहां पुलिस के दोरा वहां चेकिंग के दौरान उत्तर प्रदेश के बलिया से आरही भिंडी के बोड़ी से हैंड हल्ड स्कैनर के माध्यम से आठ काटन विदेशी सराब की खेब बढामत की गई है। इसके साथ ही पुलिस के दोरा एक तसकर के भी गिरफतारी की गई है जिसकी पहचान दिगवारा थाना चेतर के मानपुर गाउन वासी के रूप में की गई। फिलहाल तसकर को हिरासत में लेते वे जेल भेजनी की प्रक्रिया की जारी है। पतादिक इस बात की जानकारी उतपात अधिक छक रजनीश के द्वारा दी गई है। जानकारी की ये बता दे के आशीश भूसन सिंग की न्युकती इसरो के मुख्य केंद्र LPCC तिरू अनंत पुरव केरल में क्लास वन अधिकारी विग्यानी के रूप में हुई है। वीडियो हुआ वारल एशिया कब 2013 के शुरवाद 30 अगस्त से होने वाली है। ऐसे भारतिये टीम के कप्तान रोहत सर्मा इसको लेकर खास तयारी में जुटे हुए हैं। जिसका सोशल मीडिया पर वीडियो काफी वारल होड़ा है बता दे कि रोहत सर्मा का ये वीडियो खूब धूम मचा रहा है। सोशल मीडिया पर रोहत का ये वीडियो काफी तेजी से वारल होड़ा। दरसल रोहत जिब में काफी कम बार ही पसीना भाते वे नजर आते हैं और यही वज़ा है कि फैंस इंस वीडियो पर तरह तरह के रियाक्शन दे रहे हैं। भारत के तिहास में आज की तारीख है कई कारणों सिदर्ज। भारत के प्रसद क्रांतिकारी नरंद्र मुहन सेन का जर्म 1887 को हुआ था। भारती अभिनेता निर्माता सुनील सिटी का जन्म 1961 को हुआ था। भारती अभिनेतरी श्री देवी का जन्म 1963 को हुआ था। भारत की विडांगना अहिल्या बाई होलकर का निदन 1795 को हुआ था। वारकर में आजम बात करेंगे 500 के नोट और आधार कार्ड के बारे में। सोसल मीडिया पर करी सुचना वारल होती है लेकिन सभी सच हो ये जरोई नहीं है। इसी कड़े में आजम बात करेंगे 500 के नोट और आधार कार्ड के बारे में। P.I.B. ने अपने ट्विट में लिखा है कि दावा किया ज़रा है कि पूरे भारत में चार अन्य चीजों के साथ 500 के नोट और आधार कार्ड भी बैन हो जाएंगे P.I.B. ने अपने ट्विट में आगे लिखा है कि दावा फर्जी है इसलिए क्रिप्या ऐसे वीडियो किसी किसा साजा करने से बचें और वास्तविक या सटिक वीडियो ही साजा करें Instagram में अब आप एक से ज़ादा ग्रीड पोस्ट में एड कर पाएंगे म्यूजिक मेटा ने Instagram यूजस के लिए एक नया फीचर रोल आउट किया है जो उन्होंने एक से ज़ादा ग्रीड पोस्ट में म्यूजिक लगानी के नुमती देता है यानि आप एक से ज़ादा फोटो या वीडियो पोस्ट करते वे इनमें म्यूजिक अड कर सकते हैं अभी तक केवल सुरवात की एक फोटो में म्यूजिक अड करने का ऑप्शन होता था बाकी फोटोस बेना ओडियो के दिखती थी लेकिन अब आप सभी में म्यूजिक अड कर सकते हैं दवर्ज के रिपोर्ट के अनुशाल ये फीचर सुक्रवार को अमेर्गी गायक गीतकार उलीविया रोडरी को त्वारा पेश किया गया था उन्होंने इसका इस्तमाल अपने नए गीत बैड आईडिया राइट को जारी करने के लिए किया था ध्यान दे आप केवल एक ही गाना पूरे पोस्ट में एड कर सकते हैं यानि सभी फोटोस में गाना एक ही रहेगा हर फोटोस के लिए अलग-अलग गाने का उप्शन फिलाल उपलब्ध नहीं है नया फीचर फेज ओर्डर में रिलीज होड़ा है धीरे-धीरे ये सभी को मिलना सुरू हो जाएगा हम प्रते दिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उसे जिले जवाब बताएंगे प्रते इस रिपोर्ट के नुसार भारत वेपारिक निर्यात की सूची में किस स्थान पढ़ है अगला सवाथ हाली में FISU World University Games 2013 में भारत ने कुल कितने मिडल जीते हैं ऑप्शन E 26 मिडल, ऑप्शन B 20 मिडल, ऑप्शन C 36 मिडल, ऑप्शन D एक भी नहीं इसका सही उत्तर है ऑप्शन E 26 मिडल अगला सवाल हाली में किस राज्य में मैपिंग तिबद प्रदर्शनी का आयूजन किया गया है ऑप्शन E उत्राखन, ऑप्शन B हिमाचल प्रदेश, ऑप्शन C जमु काश्मीर, ऑप्शन D सिक्किम इसका सही उत्तर है ऑप्शन B हिमाचल प्रदेश अगला सवाल, बिहार स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन E बाइस फरवरी, ऑप्शन B बाइस मार्च, ऑप्शन C बाइस अप्रैल, ऑप्शन D बाइस माई इसका सही उत्तर है ऑप्शन B बाइस मार्च अगला सवाल, 1906 पर में राजियों के पुननिर्मान के समय बिहार का कौन साजला पश्यम बंगान में पहुचा दिया गया था? ऑप्शन E मिदनापुर, ऑप्शन B पुरुलिया, ऑप्शन C, बाइस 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 में से कोई नहीं इसका सही उत्तर है, ऑप्शन B पुरुलिया, बीते दिन हमारे दर पुछे का सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों पजाब हमें हमारी कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था जिनोंने हमारे दर पुछे का सवाल का जवाब दिया है, उनके नाम है अभिशेक राज, अनवर करीम खान, अनील कुमार, सुदल्ला पलवी, मुटोर रंकीला, अमित कुमार, फात्मा खातूर, विजय घायल, राजकिशोर मातो, योगंदर सा, जितंदर ठाकुर, गिरजे आज के लिए बिहार के तमाम कबरों के साथ, बने रहने के लिए देखते रहें बिहारी न्यूस, और साथ ये अगर आप यूटूब से लेके चलनल को सब्सक्राइब करना, और अगर आप फेस्बुक से रहें तो पेस को फॉलो करना ना भूले, धन्यवाद